तीस साल अगर कोई एक हज़ार रुपये जमा कर रहा है तो उसका जमा होगा जाकर के तीन लाख साठ हज़ार रुपये। तीन लाख साठ हज़ार रुपये उसका जमा होगा। पंद्रह परसेंट अगर आप मान लें कि एवरेज रिटर्न आएगा इसमें, किसी साल बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट आएगा, किसी साल वो नौ निगेटिव में भी आएगा, किसी साल हो सकता है पाँच छः परसेंट आवे, किसी साल दस पंद्रह परसेंट निगेटिव भी आएगा। जब निगेटिव आएगा उस समय परचेजिंग यही आपका रिटर्न बनाएगा। hello friends, नमस्कार। Financial With Gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है Mutual Fund की बात आपके साथ हिंदी में। आज हम लोग चर्चा करेंगे, वैसे हम अपने वीडियोस पे चर्चा करते हैं SIP से संबंधित छोटी SIP के विषय में कि कैसे क्या करें, उसके क्या फ़ायदे हैं। तो आज मेरा टाइटल है SIP lambi chalegi Tabhi बात बनेगी। कैसा लगा ये टाइटल? SIP lambi chalegi Tabhi बात बनेगी। हर एक आदमी की इच्छा होती कि मेरे पास पैसा हो, मेरे पास ज़्यादा से ज़्यादा पैसा इकट्ठा हो, आज नहीं पच्चीस साल तीस साल बाद, आज मेरी इनकम जो है वो है। देखिए, किसी व्यक्ति के पास तीन तरह के धन होते हैं, इनकम तीन तरह की होती है। पहली तो होती है प्रत्यक्ष इनकम, जो सामने दिखाई देती है, एक्टिव इनकम कहते हैं जिसको। दूसरी होती है पैसिव इनकम, और तीसरी होती है जिसको हम देखते ही नहीं, सिर्फ एज्यूम करते हैं। एक्टिव इनकम या रेगुलर इनकम, नियमित इनकम क्या होती है, ये भी तीन तरह से आपकी हो सकती है। या तो आपकी सैलरी हो, या आपके पास कहीं से फीस आ रही हो, या कहीं से आपके पास बिजनेस से इनकम आ रही हो। ये तो हो गई आपकी एक्टिव इनकम जो हमेशा सबके पास रहती है। और यही इनकम ऐसी होती है जो कि आदमी के जो है स्टेटस को दिखाती है। कभी-कभी ये व्यक्ति को घमंडी भी बना देती है, प्राउडी भी बना देती है कि मेरी इतनी प्रेजेंट इनकम है, तो ये सब उसको बना देती है। दूसरी होती है पैसिव इनकम, कि हमने जो पैसा इकट्ठा किया उससे मुझे पैसा मेरे पैसा मेरे लिए पैसा काम करना शुरू कर दे। क्योंकि जो एक्टिव इनकम आपकी नियमित इनकम है, जब तक आप काम करेंगे तब तक तो आपके पास इनकम आएगी। जिस दिन आप काम करना बंद कर देंगे उस दिन आपके पास नहीं आएगी। जैसे आप कोई मिल चला रहे हो या कोई फैक्ट्री चला रहे हो, जब तक फैक्ट्री चलेगी तब तक तो इनकम आएगी, और जहां फैक्ट्री बंद होगी आपके पास इनकम आनी बंद हो जाएगी।
पैसिव इनकम में क्या हुआ कि आपने कोई पैसा जमा कर रखा, आपके पास उससे नियमित ब्याज आ रहा या नियमित नियमित आय आ रही, डिविडेंड्स आ रहे हैं, इसको पैसिव इनकम बोलते हैं। तीसरे तरह की इनकम होती है कि जो मुझे दिखाई नहीं देती, अनसीन, जिसको जो है हम लोग सिर्फ जो है वो करते हैं। मान लीजिए आपके पास इसमें यह हो सकता है कोई आपको पैतृक संपत्ति मिल जाए, कितनी मिलनी है नहीं पता है, कहीं से मेरे पास लॉटरी का टिकट लग जाए, इनकम आ जाए, किसी को नहीं पता। या हम जिस घर में रहते हैं उसकी कीमत सिर्फ पेपर पे है, हम उसको बेचने नहीं जाएंगे, वो हमारा जो है सेंटिमेंटल से लगा है। तो इस तरह की तीन इनकम इनकम होती हैं। एक्टिव इनकम में सभी लोग प्रसन्न रहते हैं, हमेशा देखते हैं, लेकिन जब सैलरी है या बिजनेस है, इस तरह की चीज़ें बंद हो जाती हैं, तब लोगों के सामने दिक्कत आ जाती है, कैसे क्या किया जाए। दूसरा पैसिव इनकम है। देखिए जब तक आप जॉब में हैं, चाहे बिजनेस कर रहे हो, चाहे एम्प्लॉई हो, कुछ भी हो, आपके पास इनकम आती रहेगी, आप अपना पैसा बचाते रहेंगे। और एक टाइम ऐसा आएगा कि जब एक्टिव इनकम अपने पास नहीं आएगी, क्योंकि जब काम करेंगे तभी एक्टिव इनकम आएगी, तब हर एक आदमी को पैसिव इनकम की ज़रूरत पड़ती। पैसिव इनकम आदमी को आलसी भी बनाती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमको पैसिव इनकम नहीं चाहिए। हर एक आदमी को चाहिए, क्योंकि जब कमाएंगे नहीं तो कहीं ना कहीं से तो पैसा आना चाहिए। इसके लिए एक माध्यम है कि आप SIP के द्वारा जब तक आपके पास एक्टिव इनकम आ रही, रिटायरमेंट एज तो अपने यहाँ तीस साल की है, तब तक इनकम अपने पास आती रहेगी। आप तीस साल तक अपना, साठ साल है, साठ साल तक अपना जितना पैसा जो है इकट्ठा करना चाहें कर लें। आज आपकी जो एज है उसमें से माइनस कर दीजिए उसको, साठ में से वो एज माइनस कर दीजिए, जितने साल बच रहे हैं उतने साल की एक SIP शुरू कर दीजिए। तो आज मेरा विषय यही है कि जो है SIP lambi chalegi tabhi baat banegi. मान लीजिए कोई सोचे कि हम जा कर के इक्विटी फंड में एक हज़ार रुपये की या एक लाख रुपए की SIP एक साल के लिए चला दें, उसके बाद पैसा निकाल लें, नहीं बन पाएगा आपका पैसा, हो सकता लॉस हो जाए। हाँ, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल चलेगी तो आपका रिटर्न हंड्रेड परसेंट बनेगा, उसको कोई नहीं रोक पाएगा। एक बात यह भी सत्य है कि mutual fund में रिटर्न की गारंटी नहीं होती, तो तुरंत आपके दिमाग में ये बात आ जाएगी कि जब रिटर्न की गारंटी नहीं होती तो मेरे पैसे की क्या वैल्यू होगी, मेरा पैसा डूब जाएगा, ऐसी जगह क्यों लगाएं। यहाँ पे आपको रुपी कास्ट एवरेजिंग का बेनिफिट मिलेगा। किसी भी कंट्री की जो है गतिविधियां हमेशा चलती रहेंगी, जीडीपी चलती रहेगी, इन्फ्लेशन अपने हिसाब से बढ़ती रहेगी। पहले जो मोटरसाइकिल आपको मिलती थी दस हज़ार, आज से चालीस साल पचास साल पहले, पहले राजदूत आती थी, राजदूत या एसडी, उसकी कीमत दस हज़ार रुपये होती थी, आज के समय में लाखों रुपए है। या ऐसे कई चीज़ें ले लीजिए। तो हम अपना निवेश भी ऐसा करें कि जो इन्फ्लेशन को बीट करे, कि अगर इन्फ्लेशन जो है सात परसेंट के हिसाब से बढ़े तो मेरा रिटर्न जो है दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट के हिसाब से आवे, तभी मेरे पास पैसा इकट्ठा हो पाएगा। ऐसा नहीं कि इन्फ्लेशन तो सात परसेंट के हिसाब से बढ़ रही, महंगाई दर सात परसेंट के हिसाब से बढ़ रही और मेरा रिटर्न जो है, मेरा इंस्ट्रूमेंट जो है पाँच परसेंट के हिसाब से दे रहा, तो मैं हमेशा दो परसेंट के लॉस पे रहूँगा, मेरा कभी भी प्रॉफिट नहीं होगा। जैसा आदमी कई लोगों को देखा होगा कि परेशान रहते हैं कि मैं इतनी बचत करता हूँ, मेरा पास पैसा नहीं दिखाई देता है, उन लोगों के सामने यही चीज़ होती, क्योंकि वो लोग फाइनेंशियल सेक्टर्स के विषय में ज़्यादा जानना नहीं चाहते। इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा जानने की कोशिश करें। तो SIP lambi chalegi Tabhi बात बनेगी। मिस्टर शुभ हैं, इनकी उम्र आज के समय तीस साल है, बहुत अच्छा इनका बिजनेस नहीं है, बहुत अच्छी सैलरी नहीं है, सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये सैलरी मिलती है साल महीने की। इन्होंने डिसाइड किया कि मुझे एक एक हज़ार रुपये की SIP चलानी है जो तीस साल तक हम चलाएंगे, क्योंकि तीस साल बाद हम रिटायर होंगे। मिस्टर शुभ जो हैं तीस साल बाद रिटायर होंगे, इनकी आज के समय में उम्र जो है तीस साल है। तो जब ये तीस साल अपनी SIP चलाएंगे एक हज़ार, अब SIP काम कैसे करेगी? क्योंकि मैंने कहा रिटर्न की कोई गारंटी नहीं, तो SIP कैसे काम करेगी? पहली चीज़ तो SIP का फुल फॉर्म होता है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, और जो अमाउंट जिस पर्टिकुलर डेट में आप कहते हैं उतना पैसा आपके अकाउंट से, बैंक अकाउंट से डेबिट होकर के म्यूचुअल फंड कंपनी की जो आपने स्कीम सेलेक्ट की उसमें वो पैसा जमा होता रहता है। तो इसमें म्यूचुअल फंड में दो चीज़ें कॉमन हो, काम करती हैं, एनएवी और यूनिट्स। इन दो चीज़ों का अगर आप कॉन्सेप्ट समझ लेंगे तो पूरा कॉन्सेप्ट आपका वो SIP का समझ में आ जाएगा। देखिए, आप अगर हज़ार रुपये जमा कर रहे हैं तीस साल, बीच में आपके पैसे की वैल्यू नीचे आएगी। मान लीजिए आपकी एनएवी दस रुपये, एनएवी का मतलब कीमत हो गई, और जो अमाउंट आप निवेश कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, उसको एनएवी से डिवाइड कर दीजिए तो आपकी यूनिट्स आ जाएंगी। मिस्टर शुभ ने एक हज़ार रुपये अपना पहले महीने उनका गया, दस रुपये एनएवी है, दस से डिवाइड कर दीजिए तो इनको जो है सौ यूनिट्स मिल गए।
इसी तरह से मान लीजिए साल भर जो है दस रुपये ही एनएवी चली, हम कैलकुलेशन के लिए कैलकुलेट कर रहे हैं, लेकिन ये ऊपर नीचे आती रहेगी। तो इनको जो है एक साल में जो है इनके पास 1200 यूनिट्स आ जाएंगे, बारह हज़ार रुपये इनका लग चुका होगा, 1200 यूनिट्स आ जाएंगे। अगले साल क्या हुआ कि एनएवी नीचे आ गई, नौ रुपये आ गई, तो इनकी जो एक लाख बीस हज़ार रुपये वैल्यू थी वो भी नीचे हो जाएगी, वो नौ हज़ार छः सौ रुपये बचेगी। तो इनको डर करके अपनी SIP नहीं बंद करनी है, उस समय भी कंटिन्यू करें, क्योंकि उस समय जब ये परचेजिंग करेंगे, SIP डेबिट होगी तो आप देखेंगे नौ से डिवाइड करेंगे तब इनको 110 यूनिट मिलेंगी। जो अभी तक 100 यूनिट्स मिल रही थी तब इनको 110 यूनिट्स मिलेंगी। अगले साल देखिएगा दस रुपए की वैल्यू ग्यारह रुपये हो गई, दस रुपए की वैल्यू ग्यारह रुपये हो गई। तो इस समय क्या होगा कि इनका जो फंड इकट्ठा था चौबीस हज़ार रुपये, उस चौबीस हज़ार रुपये की वैल्यू हो सकता छब्बीस हज़ार रुपये हो, क्योंकि जब मार्केट नीचे थी तब भी इन्होंने अपनी परचेजिंग की थी। इसी तरह से जब 30 साल तक चलेगी तो 30 साल में आज जो दस रुपये की एनएवी है वो दस रुपये नहीं होगी, वो 200, 300, 250, 400, 500 कुछ भी ऐसे हो सकती है। क्योंकि जो आज से 30 साल फंड पहले कुछ फंड्स हुए, आप सर्च करिएगा, उनकी एनएवी आज के डेट में 2400, 2500, 700, 800 ऐसी है, दस रुपये पंद्रह रुपये किसी की नहीं है। तो इस तरह से आपका रिटर्न बनेगा। 30 साल अगर कोई एक हज़ार रुपये जमा कर रहा है तो उसका जमा होगा जाकर के तीन लाख साठ हज़ार रुपये, तीन लाख साठ हज़ार रुपये उसका जमा होगा। पंद्रह परसेंट अगर आप मान लें कि एवरेज रिटर्न आएगा इसमें, किसी साल बीस परसेंट पच्चीस परसेंट आएगा, किसी साल वो नौ निगेटिव में भी आएगा, किसी साल हो सकता है पाँच छः परसेंट आवे, किसी साल दस पंद्रह परसेंट निगेटिव भी आएगा। जब निगेटिव आएगा उस समय परचेजिंग यही आपका रिटर्न बनाएगा। तो पंद्रह परसेंट के हिसाब से इनके पास जो है तीस साल बाद जो दो तीन लाख साठ हज़ार रुपये जमा हुआ है उसकी वैल्यू हो जा होगी जाकर के छप्पन लाख इकतीस हज़ार रुपये। छप्पन लाख इकतीस हज़ार रुपये के उस समय ये मालिक होंगे। अब सवाल ये उठता है कि तीस साल बाद जो है छप्पन लाख इकतीस हज़ार रुपये की वैल्यू क्या होगी? उसकी वही वैल्यू होगी जो सात परसेंट महंगाई दर मानी जाए। आज के समय में जो काम मेरा सात लाख चालीस हज़ार रुपये में हो रहा है वो तीस साल बाद उसके लिए मुझे छप्पन लाख पैंतीस हज़ार रुपये चाहिए। ये तो मैंने एक हज़ार रुपये का एग्जाम्पल लिया है। सभी लोग अपनी इनकम के अनुसार करना शुरू कर दें। जिनके सामने अभी जल्दी जॉब लगी है, कोई खर्चे नहीं है, वो अपनी इनकम का कम से कम 40 से 45 परसेंट तक जो है, क्योंकि उनके सामने कोई खर्चे नहीं है, अपना SIP में पैसा कटवाना शुरू कर दें।
और सारा का अपनी प्लानिंग कर लें, असेट एलोकेशन कर लें कि जब इसी से जब उनके आगे वाले खर्च आगे वाले खर्चे आते रहें वो भी निकलते रहें। तो आज हमने चर्चा किया है कि एसआईपी लंबी चलेगी तभी बात बनेगी। देखिए, कई लोग पूछते हैं, प्रश्न भी पूछते हैं कि जो है आप बताते तो एसआईपी होगी, लेकिन हम बैंक गए मेरी एसआईपी नहीं हो पा रही, मैंने इस ऐप से किया नहीं हो पा रही है, कैसे करें, परेशान होते हैं। देखिए, मेरा अपना एक ऐप देखेंगे, कमेंट नीचे लगा हुआ होगा, डिस्क्रिप्शन में लगा हुआ होगा, Adiroh, A D I R O H A H। जिन लोगों के पास एंड्रॉयड फ़ोन है उस पर तो चल जाएगा, जिनके पास नहीं है, आईफोन वगैरह है, उसमें लिंक भी लगा है, उससे जा कर के अपना निवेश कर लें। अगर फिर भी कोई दिक्कत आ रही है तो हमारे यहाँ ऑफिस में टीम से संपर्क करिए, वो लोग आपका निवेश कराएंगे। जब हम आपको बता रहे हैं तो आपका निवेश भी कराना मेरा नैतिक धर्म है। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचता रहे। लेकिन ये काम उन्हीं लोगों को करना है जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, और जिन लोगों ने कर लिया है वो दूसरे लोगों से कहें कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भेजें और सब्सक्राइब करावें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।